कल एक आर पी एफ के जवान को ये पावर महसूस हुआ कि वो चलती ट्रेन में अपने सीनियर को, तीन मुस्लिमों को मार देता है। तो ये जो हेट स्पीच है, ये जो नफरत की राजनीति है, Godi Media का इसमें बहुत बड़ा हाथ है। अपराधी अगर Hindu है तो कोई कमी ढूंढ ली जाती है, उसका मानसिक संतुलन ठीक नहीं है, नहीं तो वो किसी एम एल ए, किसी का रिश्तेदार होता है और उसको संरक्षण दे दिया जाता है। एक समुदाय को विलेनाइज, डीमनाइज करना, एक ऐसे देश में जहां रोजगार और शिक्षा के लिए देश का युवक लड़ रहा है, जूझ रहा है, जद्दोजहद कर रहा है। हम दिल्ली यूनिवर्सिटी से आते हैं और हमने देखा है किस तरह से पिछले एक मतलब दो चार साल में दिल्ली यूनिवर्सिटी की काया पलट दी गई है। जो यूनिवर्सिटी इस तहत बनाया गया था कि देश का सबसे मार्जिनलाइज सेक्शन का बच्चा आए और पढ़ पाए, आज उस यूनिवर्सिटी की ये हालत है कि अगर आपके जेब में पैसा है आप आइए पढ़िए, नहीं है तो निकलिए। किस तरह से ऐसी यूनिवर्सिटी को Dalit विरोधी, महिला विरोधी, आदिवासी विरोधी और इवन मुसलमान विरोधी, क्लास का डेमोग्राफी, रिक्रूटमेंट,
तो क्या एजुकेशन से दूर करने की प्लानिंग है देश के युवाओं को?
बिल्कुल एजुकेशन से दूर करने की प्लानिंग है। और लगातार जो ये वारदात है, चाहे वो अलग अलग फिल्मों के माध्यम से हो, पॉपुलर कल्चर के माध्यम से हो, जनता का,
आप वारदात की बात कर रहे हैं, कल ही एक वीडियो आया मुंबई से, आपने देखा होगा, एक पुलिस वाला जो है उसने चार लोगों को गोली मार
आर पी एफ के जवान का, बिल्कुल। तो यही यही हकीकत है इस भारत की। असली मुद्दों पे बात ना हो, रोजगार, शिक्षा, अधिकार पे बात ना हो, तो इतना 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 नफरत भर दीजिए लोगों में। ये अनुराग ठाकुर जैसे लोग, परवेश वर्मा जैसे लोग, जिन्होंने खुले मतलब धर्म संसद हुए हैं भारत में, जहाँ पे तमाम इस तरह के लोगों ने खुले तौर पे बोला है कि मुस्लिमों का नरसंहार हो, Muslim महिलाओं का रेप हो, तो ये इसी बात का नतीजा है ना कि कल एक आर पी एफ के जवान को ये पावर महसूस हुआ कि वो चलती ट्रेन में अपने सीनियर को, तीन मुस्लिमों को मार देता है। तो ये जो हेट स्पीच है, ये जो नफरत की राजनीति है, इसके कारण
दी। मोदी Yogi का नाम लिया है उसने वीडियो में, अगर आप सुनेंगे।
अगर भारत में रहना है तो मोदी Yogi को वोट करना होगा।
हाँ हाँ हाँ,
तो ये जीता जागता सबूत है कि भारत को किस तरह से एक फांसीवादी राष्ट्र में बदल चुका है भारत, और किस तरह से भारत में अधिकार का, भारत में विरोध का, भारत में किसी भी तरह का एक डेमोक्रेटिक स्पेस बचा नहीं है।
बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ये जो पिछले सालों में मीडिया ने जिस तरह से नफरत फैलाई है उसका ये परिणाम है कि आज जो देखिए कि चलती ट्रेन में जो है कोई पुलिस वाला इस तरह से हत्याएं कर रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल, Godi Media का इसमें बहुत बड़ा हाथ है। और जिस तरह का आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे युवा, देश का युवा देश भर से, अलग अलग यूनिवर्सिटी, अलग अलग शहर, अलग अलग राज्य से युवक यहाँ पे आए हैं अपने रोजगार की, अपनी शिक्षा के लिए मांग करने। पर यहाँ पे आपको कौन सा मेन स्ट्रीम मीडिया दिख रहा है जो इस प्रोटेस्ट को, इस इस, इस संसद को कवर कर रहा है? नहीं कर रहा है, क्योंकि उनका उसमें अब अब खरीद लिया गया, एन डी टी वी खरीद लिया जा रहा है। तो किस तरह से बिल्कुल नहीं है, क्योंकि उनका उस उनका सरकार से पैसा आ रहा है, सरकार चाहती है वो इस तरह की नफरत की राजनीति, नफरत की बात करे तो कर रही है मीडिया बखूबी।
युवाओं के मुद्दों में इंटरेस्ट नहीं है मेन स्ट्रीम मीडिया का।
अभी भी जो सचिन सिंह जो आरोपी है उसको मीडिया बचाने का प्रयास कर रही है, कहा जा रहा है उसका मानसिक संतुलन खराब था, वो डिप्रेशन में था, इस तरह की बातें की जा रही हैं इतने क्रूर अपराधी के बारे में।
बिल्कुल, हम तो ये हर जगह देखते हैं। अभी श्रद्धा वॉकर का जो मर्डर हुआ है ना, किस तरह से कोई भी अपराध होता है तो अपराधियों में नाम ढूंढ लिया जाता है अगर वो मुसलमान है। अपराधी अगर Hindu है तो कोई कमी ढूंढ ली जाती है, उसका मानसिक संतुलन ठीक नहीं है, नहीं तो वो किसी एम एल ए किसी का रिश्तेदार होता है और उसको संरक्षण दे दिया जाता है। हम यही Jantar Mantar पे हमने देखा है कि महिला पहलवानों का इतना लंबा संघर्ष चला, पर क्या बृजभूषण की गिरफ्तारी हुई? नहीं, उसको बेल मिल गया है ना। उसी दिन बेल मिला जिस दिन हम मणिपुर का वीडियो वायरल होता है। तो इतनी बड़ी विडंबना है इस देश की कि इस देश में महिलाओं के लिए जगह नहीं है, है ना। इस देश ये देश ना किसान का है, ना पहलवान का है, ना आदिवासी का है, ना Dalit का है।
कहा जा रहा है कि अगर वो आरोपी Muslim होता तो देश में हाहाकार मचा दिया जाता।
बिल्कुल, अभी अभी इतनी बड़ी बड़ी रैलियां होती भाजपा की, ए बी वी पी रैली निकालता, कॉलेज यूनिवर्सिटी में बात होती, पर अभी कोई बात नहीं होगा क्योंकि Hindu है, इसलिए तो मानसिक संतुलन खराब है, बार बार बोला जा रहा है ताकि संरक्षण दे, दे पाए।
बरेली के एक एस एस पी हैं, उनको सस्पेंड कर दिया गया है, बताया जा रहा है दंगों से बचाने का उन्होंने प्रयास किया, बरेली को दंगे से बचाने के प्रभाकर चौधरी, उनको उनको जो है उनका निलंबन कर दिया, दूसरी जगह उनका ट्रांसफर कर दिया।
बिल्कुल, ये नई बात नहीं है। हम देख रहे हैं भाजपा के राजनीति में जो भाजपा का साथ देगा वो रेपिस्ट हो, वो हरासर हो। कठुआ से लेके हाथरस तक हमने देखा है। हाथरस में जो जर्नलिस्ट कवर कर रहे थे उस वारदात को, उनको जेलों में डाला गया। हाथरस के कल्प्रिट को भले ही सज़ा मिलने में बहुत देर हुई। हम देख रहे हैं कि किस तरह से अगर आप भाजपा के साथ हैं, आप कितने बड़े क्रिमिनल क्यों नहीं होंगे, रेपिस्ट क्यों नहीं होंगे, आपको संरक्षण दिया जाएगा। आप भाजपा के विरुद्ध होंगे तो आपको जेलों में बंद किया जाएगा। आज जेल सबसे ज़्यादा जेलों में जो हैं वो जर्नलिस्ट हैं, वो एक्टिविस्ट हैं। उमर खालिद, शर्जील इमाम, इस तरह के तमाम लोग आज जेलों में इसीलिए बंद हैं।
पूर्व राज्यपाल हैं सतपाल मलिक, आपने सुना होगा उनका एक बयान वायरल हो रहा है, वो कह रहे हैं दो हज़ार चौबीस के चुनाव से पहले भाजपा कुछ भी करा सकती है, राम मंदिर पे हमला भी करा सकती है, BJP नेता की हत्या भी करा सकती है।
बिल्कुल, हमने देखा है कि किस तरह से आ, केरला स्टोरी आता है कर्नाटक चुनाव से पहले, है ना। चुनाव मणिपुर जल रहा है और चुनाव रैलियां हो रही हैं, तो बिल्कुल हम देख ही रहे हैं। अभी बिहार में हमने देखा कि ईद के समय हंगामा हुआ है ना, दंगे कराए गए। मुहर्रम में, मैं खुद बिहार से हूँ, बिहार एक ऐसा शहर है जहाँ मैं पली हूँ, बड़ी हूँ बड़ी हुई हूँ और मैंने कभी मुहर्रम के टाइम इस तरह के दंगे नहीं देखे। पर डेलिबरेटली कोशिश करके जहाँ से वो झांकी जाती है वहीं से आसपास उसको उसका एरिया ऐसे कर देना कि हिंदुओं का इलाका हो, तो कुछ ईंटें फेंकना, मतलब तेज़ाब की बोतल फेंकी जा रही है। तो इस तरह से छोटे छोटे शहरों से इन्होंने अपना काम करना शुरू कर दिया है। छोटे छोटे शहरों में इन्होंने अपने क्या कहते हैं गुंडों को लगा दिया है और वहाँ से ये लोग सांप्रदायिकता की आग लगाना शुरू कर रहे हैं। और बिल्कुल इसकी चुनावी जो फसल है इसको ये लोग चौबीस में एकदम काटेंगे।
क्या लगता है बरेली में भी एक हिंसा की साजिश थी, प्लानिंग थी, जिसको प्रभाकर चौधरी ने जो नाकाम कर दिया, इसलिए उनका निलंबन कर दिया गया?
बिल्कुल बिल्कुल, ये इस तरह से तो भाजपा करती रही है। मैं यही कह रही हूँ कि आज जो जेलों के पीछे बंद है वो कौन है? संविधान की बात करने वाले लोग हैं।
वो लोग आपसी भाईचारा की बात करने वाले लोग हैं, भारत का जो सेक्युलर रिपब्लिक आइडिया है उसकी बात करने वाले लोग हैं, इसलिए वो लोग जेलों में बंद हैं, इसलिए लोगों का तबादला हो रहा है, इसलिए लोगों को अपनी नौकरी खोनी पड़ रही है और इसलिए भी एक बड़ी जनता कुछ बोलने से डरती है।
कहा जा रहा है तेरह साल की उम्र में इक्कीस बार उनका ट्रांसफर कर दिया गया है प्रभाकर चौधरी का।
जी बिल्कुल, इसीलिए क्यों
तो एक ईमानदार पुलिस वाले का, ईमानदार I P S officer के साथ में इस तरह से।
बिल्कुल, और क्योंकि ये बात इनके लिए सोचने जैसी बात नहीं है ना। पुलिस अफसर हमने भी जो देखे हैं, पुलिस अफसरों का काम क्या है, स्टेट का टूल है। हम लोग प्रोटेस्ट करते हैं, बिना पूछे बिना बिना जाने हमें ब्रूटली डिटेन किया जाता है, बसों में भरा जाता है। तो एक ऐसा पुलिस ऑफिसर जिसका थोड़ा ईमान बचा है, जो शायद देश को समझता है कि भारत एक लोकतांत्रिक सेक्युलर स्टेट है, तो शायद उसके लिए वो खड़ा खड़े हो रहे हैं और लगातार एक लंबे समय से वो इन चीज़ों को क्रिटिसाइज़ करते आए हैं, इन चीज़ों के खिलाफ सशक्त आवाज़ रहे हैं, तो इसलिए किया जा रहा है।
दो हज़ार दो हज़ार चौबीस का चुनाव करीब है, ऐसे में यूथ क्या सोच रहा है, क्या रणनीति है, किस तरीके से?
बिल्कुल यही कोशिश है कि एक एक बड़ी गोलाबंदी, एक बड़ी घेराबंदी की जाए और ये खाली यूथ्स की नहीं, ये तमाम जो शोषित तबके से आने वाले लोग हैं, महिलाओं की, Dalit की, आदिवासी की, मुसलमानों की, जो तमाम लोग मोदी सरकार द्वारा सताए गए हैं, उन सबका एक बड़ा सॉलिडारिटी हो, एक बड़ा मूवमेंट हो। क्योंकि हम देख रहे हैं कि लगातार एक लंबे समय से देश में कोई अपोजिशन नहीं है पर यूथ है। लगातार हम देख रहे हैं यूनिवर्सिटी स्पेसेस में क्लासरूम को बदला जा रहा है, सिलेबस बदला जा रहा है। क्यों? क्योंकि ये लोग भी डरते हैं कि यूथ पढ़ेगा, क्रिटिकल थिंकिंग होगा, सवाल करेगा तो इनकी सत्ता पलट सकती है।
इंडिया वर्सेस एन डी ए जो मोर्चा बना है उसको कैसे देखती हैं आप?
बिल्कुल एक अच्छी पहल है और ज़रूरी है इस समय में। जिस सॉलिडारिटी की मैं बात कर रही हूँ तमाम शोषित तबके, उसी सॉलिडारिटी का एक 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 जीता जागता सबूत है कि तमाम अपोजिशन पार्टी एक बार को अपने जो भी थोड़े बहुत मतभेद हैं उसको भूल कर, क्योंकि भारत में सबसे बड़ा चुनौती है फांसीवाद को हराना, तो बहुत ज़रूरी पहल है और बिल्कुल उम्मीद है कि ये कामयाब हो।
मोदी जी कह रहे हैं ये भ्रष्टाचारियों का गठबंधन बन गया है।
हाँ, मोदी जी तो बहुत कुछ कहेंगे। मोदी जी ऑपोजिशन का कटाक्ष करते हैं, मोदी जी देश में कुछ होता है तो बोलते नहीं है, विदेश जाते हैं तो बयान देते हैं, विदेश जाके बोलते हैं भारत का डेमोक्रेटिक डी एन ए है, तमाम तरह की बात वो विदेश में करते हैं, भारत में कुछ हो जाए, महिलाओं के साथ यौन हिंसा हो जाए, पहलवानों के साथ यौन हिंसा हो जाए, किसान इतने साल तक बैठे रहे, मोदी जी तो कुछ बोलते ही नहीं हैं।
मन की बात करते तो हैं, हर महीना तो इतना बोलते हैं, बातचीत करते हैं।
वो भी एक तरह का प्रोपेगेंडा है, जिस तरह की बात होगी, आप कितने बजे उठते हैं, आप कितनी कसरत करते हैं, आप कैसे सोते हैं, और वो किससे बात कर रहे हैं। अभी दिल्ली विश्वविद्यालय में मोदी जी आए थे और आने से पहले मैं और मेरे साथी हमें हमारे कमरे पे बंद कर दिया गया था, क्योंकि ताकि हम किसी तरह का उत्पाद ना मचाए। अगर दिल्ली यूनिवर्सिटी में नरेंद्र मोदी स्टूडेंट से मिलने आ रहे हैं तो स्टूडेंट्स को बंद क्यों किया जा रहा है? क्योंकि ये एक तरह के स्टूडेंट है, वो स्टूडेंट जो सवाल करेंगे। तो नरेंद्र मोदी से बड़ा डरपोक प्रधानमंत्री Aajtak नहीं देखा है।
वो कहते हैं ये कुछ आंदोलनजीवी हैं जिन्हें हमेशा जो है विरोध करना है।
आंदोलन जीवी होना एक गर्व की बात है। भारत को आज़ादी आंदोलन जीवियों ने दिलाई, तो मुझे कोई शर्म नहीं है अगर हम लोगों को आंदोलन जीवी का टैग लगाया जाए। नरेंद्र मोदी को मतलब ये लोग वो लोग हैं जो सावरकर को पूछते हैं, वैसे लोग जो आंदोलनजीवी नहीं थे, जो माफीनामा लिखते थे, तो इनका लेगेसी, इनका हिस्ट्री इस चीज़ का है कि आंदोलन, आज़ादी के आंदोलन के खिलाफ भी इनके लीडर्स रहे हैं।
कह रहे हैं कि इंडिया शब्द तो इंडियन मुजाहिदीन के साथ भी था और ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी उसमें भी था, तो ये अंग्रेजों और आतंकवादियों से तुलना कर रहे हैं विपक्ष की मोदी जी।
बस गोल गोल घुमाने की पूरी राजनीति है, है ना? क्योंकि आज तक क्या इस प्रधानमंत्री ने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है? आज तक कोई इंटरव्यू किया है, है ना? तो जहाँ पे ज...
अक्षय कुमार को दिया तो था इंटरव्यू।
तो आम कैसे खाते हैं, इंटरव्यू थोड़ी होता है सर। आम जनता चाह रही है कि उनके प्रधानमंत्री का उनको दर्शन हो, बताया जाए कि टमाटर जैसी सब्जी हम क्यों नहीं खा पा रहे हैं, बताया जाए गरीब से गरीब माँ बाप चाहता है कि उसके बच्चे को उच्च शिक्षा मिले, अच्छी शिक्षा मिले, क्यों नहीं मिल पा रहा है, क्यों मजबूर है एक माँ बाप अपने बच्चे को दिहाड़ी पे भेजने के लिए। दिल्ली में बाढ़ आया, दिल्ली में बाढ़ आया और इतनी त्रासदी हुई, इतने सालों साल की कमाई, जो लोग मुश्किल से फ्रिज खरीदते हैं, बच्चों के लिए पढ़ाई का सामान सब डूब गया है ना, सारा सामान खराब हो गया। क्या आया केजरीवाल या नरेंद्र मोदी मुंह भी देखने, पूछने भी जिंदा होगी मर गया? तो जहाँ पे आना चाहिए, जब जनता परेशान है, जब त्रासदी आई है, जब मुश्किलें हैं, तब नरेंद्र मोदी दिखते नहीं है, तो कोई फ़ायदा नहीं है मन की बात का या विदेश में जाके बात करने का।
तो दो हज़ार चौबीस में मोदी जी दोबारा प्रधानमंत्री बनेंगे या हटेंगे?
कोशिश बिल्कुल रहेगी बिल्कुल ना बने। अगर देश को बचाना है और देश को लोकतांत्रिक रखना है, क्योंकि एक बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी है दोबारा आएंगे तो हो ही सकता है आगे चुनाव भी रद्द कर दिया जाए।
लेकिन उन्होंने तो खुद को ही घोषित कर दिया है, कह रहे हैं जो काम रह गए हैं उनको तीसरे कार्यकाल में पूरा किया जाएगा।
बिल्कुल, तो ये तो एक तरह का डरने का बात है, बहुत डरावनी बात है, क्योंकि इस तरह से अगर उन्होंने अनाउंसमेंट कर दिया है तो एक चीज़ तो ये भी है, अब क्या वोटिंग में क्या घोटाला होगा, कितना कितना दंगा फसाद होगा। पर आपको मैं यही बताना चाहती हूँ कि एक बड़ी संख्या है जो भारत का जो विचार है, भारत का जो सपना है, उसको बचाने के लिए किसी भी हद तक लड़ेगा।
अच्छा, ई वी एम का एक बड़ा मुद्दा रहता है, तो ई वी एम को आप कैसे देखती हैं? क्या आप मानते हैं ई वी एम पर गड़बड़ी होती है?
बिल्कुल होती है, और जो इतने सशक्त, इतने पावरफुल लोग हैं, जिनके पास गुंडों से लेके I T cell से लेके दुनिया भर का पैसा है, पूंजीपतियों का समर्थन है, तो बिल्कुल एक घोटाले का तो बिल्कुल बिल्कुल आशंका है और बिल्कुल करते हैं ये लोग।
हम्म लेकिन चुनाव आयोग तो कई बार मना कर चुका है कि ई वी एम में ऐसा कुछ नहीं होता है।
देश की जो स्थिति है, चुनाव आयोग क्या, क्या सुप्रीम कोर्ट, क्या अदालत, क्या कुछ, बहुत मुश्किल है इन चीज़ों पे बहुत सीधे सीधे जवाब देना।
तो क्या लगता है मोदी जी प्रधानमंत्री या BJP सत्ता में जो बार बार आ रही है वो ई वी एम से आ रही है?
खाली ई वी एम नहीं है, मैं नहीं कह रही खाली ई वी एम का घोटाला है, एक बड़ा कोशिश है। जब फांसीवाद आता है, चाहे हम जर्मनी की बात करें, तो जिस तरह से वो आता है वो आपको बताता है कि आप बहुत खतरे में हैं, है ना, एक एक झूठ पैदा करता है, और खतरा किससे है? उस झूठ में एक काल्पनिक दुश्मन पैदा करता है। वो काल्पनिक दुश्मन कौन है भारत में? मुसलमान।
तो किस तरह से हिंदुओं को Hindu भावना जगाई जा रही है उन लोगों में भी जिनको हिंदुओं के अंदर Hindu होने का अधिकार नहीं मिलता है। Dalit आज तक, हमने पिछले साल देखा ना, जालोर में एक आठ साल के बच्चे को मार दिया जाता है क्योंकि टीचर के मटके से पानी पीता है। पर Hindu की भावना, Hindu होने की भावना को जगाया जा रहा है और मुस्लिमों को डिमोनाइज करके दुश्मन बताया जा रहा है। और लोग, जो लोग इन्हीं समाज में ऐसी परिवेश में पले हैं, मेरे घर के लोग भी इसी तरह के लोग हैं, तो वो लोग व्हाट्सएप के थ्रू, मेन स्ट्रीम मीडिया के थ्रू आपके दिमाग को एकदम आपकी नफरत की राजनीति को बोया जा रहा है और लोग ले रहे हैं।
Yogi मोदी जी की आलोचना करने पर हत्याएं की जा रही हैं, तो कैसे इसका समाधान होगा, कैसे बदलाव होगा?
बिल्कुल समाधान जन आंदोलन है, समाधान एक एक पहल है, बात की शुरुआत, विरोध का शुरुआत। और बिल्कुल जेल हो रहा है, मर्डर कर दिया जा रहा है, ट्विटर को बैन करने की कोशिश की जा रही है।
न्यू इंडिया बनाने की बातें हो रही थी,
बिल्कुल न्यू इंडिया तो यही होगा। न्यू इंडिया भगत सिंह अंबेडकर के सपनों का भारत होगा, जो देश का युवा, देश के तमाम पिछड़े तबके वही खड़ा करेंगे। न्यू इंडिया भारत, ये BJP का न्यू इंडिया कोई न्यू इंडिया नहीं है। न्यू इंडिया हम लोग खड़ा करेंगे।
BJP का न्यू इंडिया कैसा है जो आज है?
BJP का न्यू इंडिया है जहाँ पे मुसलमान अगर आप हैं तो आप डरेंगे, आप अपना नाम बताने से डरेंगे। आप अगर Dalit हैं आप अपना पूरा नाम नहीं बताएंगे। आप अगर महिला हैं आप घर से बाहर निकलने में डरेंगी। आप अगर किसी भी इस तबके से आते हैं आपको शिक्षा नहीं मिलेगी, आपको रोज़गार नहीं मिलेगा। हर दिन हर दिन खतरा है। तो BJP का न्यू इंडिया यही है।